हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का doubtnut लाइव पे। और आज हमारी मास्टर क्लास है, जैसे कि आपको पता है अपनी मास्टर क्लास की रोज सात बजे सीरीज चलती है sexual reproduction in flowering plants की, ठीक है। तो आज उसी का नेक्स्ट पार्ट है जहां पे हम पॉलिनेशन के बारे में और उसके डिफरेंट Types के बारे में स्टडी करेंगे। तो भाई कुछ बच्चे कहते हैं कि सर आप प्लांट्स प्लांट्स पढ़ाए जा रहे हो, एनिमल्स के बारे में भी पढ़ा दो। तो अब इसके जैसे ही खत्म हो जाएगा तो आपको पता ही हमने अनाउंसमेंट करी दी है कि अपना एक सीबीएसई का स्पेशल बोर्ड स्टार्ट हो रहा है, तो उसके बारे में बात में बात करते हैं। लेकिन उससे पहले देखो एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं भाई। कक्षा ग्यारहवीं का Hindi माध्यम का बोर्ड जो है पांच तारीख से शुरू हो चुका है, ठीक है। बेसिकली बच्चों की डिमांड थी कि भाई ग्यारह दसवीं का बारहवीं का कोर्स चल रहा है, आप ग्यारहवीं के लिए क्यों नहीं चला रहे, तो इसलिए Hindi माध्यम का ग्यारहवीं का भी कोर्स चला दिया है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। इस कोर्स के क्या क्या बेनिफिट्स है जल्दी से देख लेते हैं भाई, जल्दी से। चलो, ये कोर्स पहले से बेहतर क्यों है या कंपेयर टू अदर प्लेटफॉर्म से बेहतर क्यों है भाई, तो यहाँ पे आपको टीचर्स द्वारा notes मिल जाएंगे, जो टीचर क्लास में पढ़ा रहा है उसी को टाइप करके आपको दिया जाएगा, रिवीजन होगा, आप देख सकते हैं एग्जाम गाइडेंस, यानी कि आपको ग्यारहवीं के बाद कैसे कैसे एग्जाम्स देने हैं, कैसे कह सकते हैं कि कौन से आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, बारहवीं में कैसा परफॉर्म करना है, कैसे क्या चीजें होंगी, सबके बारे में बताया जाएगा। लास्ट स्लाइड पे आते हैं भाई। लास्ट स्लाइड पे देखो आपकी स्क्रीन पे नंबर है, ठीक है। इस नंबर पे बस आपको क्या करना है, मिस कॉल करना है। ओके, आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इस नंबर पे आपको सिर्फ कॉल करना है, मिस कॉल करना है। जो भी आपको चाहिए होगा, टाइम टेबल कब है, कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे एडमिशन लेना है, सब कुछ इस नंबर पे मिल जाएगा। चलो आते हैं आगे। और क्लास देखो आज हम स्टार्ट करेंगे क्विज से। यूजुअली अपनी क्विज जो होती है थोड़ी लेट हो जाती है, लेकिन आज हम क्विज जल्दी लेके आ गए हैं। और ये जो क्विज है अपनी, जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था ना, उसके ऊपर बेसिस है। तो जो बच्चे रेगुलर क्लास ले रहे हैं उनके लिए तो बहुत आसान है भाई, ठीक है। और जो बच्चे थोड़ा आते हैं कभी कभी मूड बना के, उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो चलो क्विज का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। चलो भाई, क्विज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे भाई। मेगा गैमेटोजेनेसिस जो होता है, इस process of formation of embryo sac from pollen grain, microspore, ovule या मेगास्पोर। तो कल भी आपको ये सेम क्वेश्चन मैंने क्लास खत्म होने के बाद ना सेम क्वेश्चन करवाया था, आपको ये बताना है भाई क्या है इसका आंसर, जल्दी से बताओ। मेगा गैमेटोजेनेसिस जो होता है उस प्रोसेस में एम्ब्रियो सैक यानी कि मेगा अपना फीमेल गैमेटोफाइट किससे बनता है? बहुत इजी है ना, जिन बच्चों ने पढ़ाई करी है, जिन बच्चों ने क्लास अटेंड करी है कल वाली, उसके लिए तो बहुत ज्यादा इजी है। चलो भाई, इसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब टिपिकल एम्ब्रियो सैक, एक टिपिकल एम्ब्रियो सैक के अंदर कितने सेल्स होते हैं, कितने न्यूक्लियस होते हैं? अब आपको लग रहा होगा कि यार ये भी कोई पूछने वाला क्वेश्चन है, भाई यहाँ पे लॉजिक यूज होता है, ठीक है। एग्जाम का बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, सीबीएसई ने बोर्ड्स में पूछ पूछ के इतना बारी पूछ लिया है ना कि अब बच्चों को रट गया ये क्वेश्चन। जो बच्चे बोर्ड्स की तैयारी करते हैं उनसे पूछना अच्छे से कि हाँ भाई आता है उसमें, ठीक है, एग्जाम में, उसके बारे में बताओ जल्दी क्या आंसर होगा इसका, फिर इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। चलो इसको मार्क कर दो।
चलो भाई बहुत इजी है, चलो टाइम खत्म हो गया है, एक बार फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन पे आने से पहले हमारे साथ बहुत बच्चे जुड़े हैं, हो सकता है कि भाई जो बच्चे अभी हैं वो बाद में ना आए, तो एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट और थी। हमारी जो ये वाली क्लास हो रही है, यानी कि जो सात बजे अभी क्लास हो रही है, ये क्लास मंडे से ना पांच बजे शिफ्ट हो जाएगी भाई, ठीक है, पांच बजे शिफ्ट हो जाएगी और ये फिर आ जाएगी नीट स्पेशल में। इसका एक नीट स्पेशल का हम कोर्स रन कर रहे हैं, तो ये सब नीट स्पेशल में आ जाएगा। अब देखो नीट स्पेशल में आएगा तो जाहिर सी बात है कि इसका जो क्लास का कंटेंट का लेवल है वो हम बढ़ा देंगे, ठीक है। जो अभी आपको कंटेंट मिल रहा है वो बोर्ड्स के हिसाब से मिल रहा था, लेकिन क्या है कि अभी नीट का कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं हम ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए, ठीक है। कब के लिए? ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए नीट का एक स्पेशल कोर्स चल रहा है और ये कोर्स एकदम फ्री है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे कंटेंट जो है आपको थोड़ा हाई लेवल का मिलेगा। तो बच्चे सोच रहे होंगे सर फिर हम बोर्ड्स की तैयारी कैसे करें, हो सकता है कि कुछ बच्चे नीट की तैयारी नहीं कर रहे हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सात बजे ही मंडे से CBSE, CBSE board special, okay, board special course चालू हो जाएगा। कब? मंडे से। तो आपका ये वाला चैप्टर भी कंटिन्यूसली चलता रहेगा, ओके, और नया जो है ट्वेल्थ क्लास का वो भी चालू हो जाएगा। और आप सोच रहे होंगे कि भाई पढ़ने के लिए बहुत ज्यादा हो जाएगा, तो देखो इतना तो पढ़ते हैं, ठीक है, इतना आपको पढ़ना पड़ता है। अपने ट्वेल्थ क्लास में आ गए हैं, बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं अच्छे से, तो उसको करना। या अगर आप चाहते हैं कि भाई नीट की तैयारी कर रहे हैं, हो सकता है कि ट्वेल्थ के बाद के कुछ बच्चे हमें देख रहे हो, उनको नीट की तैयारी करनी हो, तो उनके लिए ये वाली क्लासेस जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। तो सात बजे से, और यहाँ पे हम एक चीज और बता देते हैं, जो हमारी यूनिट नहीं हुई, क्योंकि ऑलरेडी एक कोर्स चल रहा है ट्वेल्थ क्लास का, आप लोगों को पता ही है सुबह मॉर्निंग में चलता है, लेकिन बच्चों की क्या है कि स्कूल खुलने वाले हैं, तो एक इवनिंग में भी कोर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे जो लास्ट यूनिट अपनी organism and population, organism and population, इससे स्टार्ट करेंगे, फिर उसके बाद जाएंगे सीधा जेनेटिक्स पे। तो जो उसके बाद हम जाएंगे जेनेटिक्स पे, ठीक है भाई। तो जो जो स्कोरिंग वाले एरियाज हैं सबसे पहले उन्हें टारगेट करेंगे और फिर उन्हें पकड़ के फोड़ेंगे, ठीक है भाई। क्योंकि ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन वाली जो यूनिट है अपनी, इसमें सिर्फ हमारे आ रहे हैं कितने चैप्टर, दो चैप्टर। पहले इस यूनिट में ना, पहले इस यूनिट के अंदर हमारे होते थे चार चैप्टर, लेकिन due to corona virus, corona virus के साइड इफेक्ट से हमारे चार में से दो चैप्टर को डिलीट कर दिया है। तो अब देख लो आपके दो चैप्टर चौदह मार्क्स के हैं और इस यूनिट में कुछ ऐसा खास मतलब पढ़ने वाला भी नहीं होता, सिर्फ चीजों को अच्छे से समझना होता है और एग्जाम में बच्चा खुद बना के लिख के आ जाता है, ठीक है भाई। तो इस टाइमिंग को याद रखना, मंडे से सात बजे CBSE board special course start हुआ जा रहा है और वो कोर्स भी ऐसा है कि एकदम फ्री है, कोई बच्चों को ये डर हो फीस का तो फीस वगैरह वाली बात कुछ नहीं है, ठीक है। और नीट स्पेशल अपना स्टार्ट हो जाएगा कब, पांच बजे। तो आप इसको देखना मत भूलें। जैसे कि आप जानते हैं भाई नीट में सबसे ज्यादा वेटेज जो है बायो का आता है, तो बायो बहुत ज्यादा जरूरी है। तो पांच बजे हम नीट की क्लास करेंगे, सात बजे बोर्ड्स की क्लास करेंगे। जिस क्लास में आपका मन करता है वो पढ़ो, अगर आपको दोनों पढ़नी है दोनों पढ़ो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। चलो कोई इसका पहला क्वेश्चन एक बार फिर से स्क्रीन पे ला दीजिए, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है भाई।
इसको हम इरेज कर देते हैं। देखो पहले क्वेश्चन का आंसर बहुत ईजी है। हमने बताया था कि भाई अपना गैमेटोफाइट जो होता है एम्ब्रियोसेक यानी कि फीमेल गैमेटोफाइट किससे बनता है, मेगास्पोर से। तो फर्स्ट का जिसने अपना डी मार्क करा है एकदम करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा था टिपिकल एम्ब्रियोसेक जो होता है कितने सेल का होता है, तो इसका आंसर भी देख लेते हैं, जो हमने कल पढ़ा था उसको रिवाइज कर लेंगे। जिन बच्चे को, जो बच्चे नए हैं उनको तो पता है आंसर इसका, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा अपना, सेवन सेल एट न्यूक्लिएट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। जो बच्चे पुराने हैं, सॉरी जो बच्चे पुराने उनको पता है, जो बच्चे नए हैं उनको समझा देते हैं एक बार कल वाला जो पोर्शन है थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, है ना भाई। चलिए आगे आते हैं, आगे आते हैं भाई। कल देखो हमने पढ़ा था मेगास्पोरोजेनेसिस के बारे में, मेगास्पोरोजेनेसिस क्या होता है उसके बारे में पढ़ा था। अब मैं भाई देखो पूरा ओव्यूल का स्ट्रक्चर फिर से आज डिस्कस नहीं करूंगा, वरना हमारे जो पुराने वाले बच्चे हैं वो बोर हो जाएंगे कि सर रोज एक ही चीज पढ़ा रहे हैं, ठीक है भाई। तो इसके बारे में जरा पढ़ते हैं। देखो कल हमने मेगास्पोरोजेनेसिस पढ़ा था। मेगास्पोरोजेनेसिस क्या होता है, इसका डेफिनेशन क्या है, फॉर्मेशन, फॉर्मेशन किसका, ऑफ मेगास्पोर, ठीक है। किसका फॉर्मेशन, मेगास्पोर का फॉर्मेशन किससे, from megaspore mother cell, megaspore mother cell. Okay भाई, अब ये मेगास्पोर मदर सेल जो होता है कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है। लेकिन अपना क्या मेगास्पोर जो होता है कैसा होता है, हैप्लॉइड होता है। अब ये कैसा हुआ इसके बारे में बच्चों को पता है, लेकिन आज फिर से जानकारी देते हैं। देखो होता क्या है, ये वाला डायग्राम ध्यान से देखो। न्यूसेलस के एक एरिया में, ठीक है, जो अपना न्यूसेलर टिश्यू होता है, ठीक है, न्यूसेलर टिश्यू का एक सेल कौन से एंड पे, माइक्रोपाइल वाले एंड पे, माइक्रोपाइल वाले एंड पे वो करता है डिफरेंशिएट। न्यूसेलस का एक सेल माइक्रोपाइल वाले एंड पे डिफरेंशिएट करता है और क्या बनाता है, स्पोरोजेनस सेल, ठीक है, वो बनाता है क्या, स्पोरोजेनस सेल। स्पोरोजेनस सेल भी कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है, यानी कि इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं दो सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स। ये स्पोरोजेनस सेल्स बनाता है भाई क्या, जाहिर सी बात है मेगास्पोर मदर सेल यानी कि एमएमसी, ये भी कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है। ओके, अब इस मेगास्पोर मदर सेल में होता है भाई मियोसिस। अब यहाँ पे होता है मियोसिस, और मियोसिस हमें पता है क्या है, एक रिडक्शनल डिवीजन है, यानी कि अगर यहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स टू एन है तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो है वो एन हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि जो हमें रिजल्ट मिलेगा यहाँ पे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हो जाएंगे एन। तो देखो यहाँ पे हमें दो सेल्स मिल गए। पहले यहाँ पे मान लो मेगास्पोर मदर सेल में सिर्फ एक सेल था, हमें दो सेल मिल गए, लेकिन अब इनका पोलैरिटी जो है यानी कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो है इसमें आधे आधे हो गए हैं, ठीक है, आधे आधे हो गए हैं। डायग्राम में भी देख सकते हो। अब यहाँ पे हमें देखो मेगास्पोर डायड लिखा है, तो दो सेल्स यानी कि डायड, दो सेल्स यानी कि डायड, ठीक है, दो का मतलब क्या होता है, डायड, ठीक है भाई। अब क्या होगा, तो अब मियोसिस जो है दो डिवीजन में, दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, मियोसिस वन, मियोसिस टू। मियोसिस टू होगा तो हमें यहाँ पे दो सेल्स और मिल जाएंगे। ये देखो भाई बहुत ही बढ़िया से दो सेल्स और आ गए, टोटल हो गए यहाँ पे चार सेल्स, चार सेल्स आ गए तो उसको हम क्या कह देते हैं, टेट्राड। ओके, और सबके सब कैसे, हैप्लॉइड। ये सारे के सारे क्या है हमारे, मेगास्पोर्स, ये सारे के सारे हैं मेगास्पोर्स।
ठीक है भाई, तो इतनी बात हमने कल करी थी। फिर हमने बोला कि यार मेगास्पोर्स जो होते हैं, मेल गैमेटोफाइट में क्या होता है कि चारों के चारों पोलन ग्रेन जो होते हैं, पोलन ग्रेन का ये अपना टेट्राड था, ठीक है, यहाँ पे अपने चार पोलन ग्रेन थे, ओके। तो मेल में चारों के चारों फंक्शनल थे और चारों के चारों क्या बनाते थे, male gametophyte. Male gametophyte, male gametophyte क्या होता है जल्दी से बता देना मुझे, है ना, जिन बच्चों ने चैप्टर पढ़ रहे हैं साथ साथ मेरे उनको पता होगा। अब लेकिन फीमेल के केस में होता क्या है भाई, ऊपर वाले अपने तीन जो है होते हैं वो डिजनरेट कर जाते हैं और नीचे वाला एक सिर्फ मेगास्पोर ये क्या बनाता है, ये बनाता है हमारा एम्ब्रियोसेक, ये बनाता है एम्ब्रियोसेक, ये हम कह सकते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। ठीक है भाई, फीमेल गैमेटोफाइट। अब ये कैसे बनता है जरा नेक्स्ट स्लाइड पे इसको देख लेते हैं, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। ठीक है भाई, चलो एक और नेक्स्ट स्लाइड कर दीजिए, डायग्राम आएगा आपकी स्क्रीन पे। हाँ भाई ये डायग्राम आ गया है, मैं इसको पीछे वाले को रेस कर देता हूँ, ठीक है। तब तक एक बार आप डायग्राम देखो, जो बच्चे नए हो और पुराने वाले उसको रिवाइज कर लो जल्दी से। चलो भाई देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या होता है, आपको स्क्रीन पर डायग्राम दिख रहा है। हमने बोला कि यार अपना ये हो गया फंक्शनल मेगास्पोर। इसको फंक्शनल क्यों कह रहे हैं, क्योंकि बाकी के जो है सारे वो डिजनरेट कर रहे हैं, इसलिए स्पेशली यहाँ पे मेंशन करा जा रहा है फंक्शनल मेगास्पोर। ठीक है, कैसा होता है, हैप्लॉइड यानी कि एन। इस फंक्शनल मेगास्पोर में डिवीजन होता है और वो डिवीजन कैसा होगा, माइटोसिस होगा। माइटोसिस होने के बाद हमें यहाँ पे दो सेल्स मिल जाते हैं। उन दो सेल्स में फिर से, इन दो सेल्स में फिर से यहाँ पे क्या होता है, माइटोसिस होता है। दूसरा माइटोसिस हुआ, ओके। अब फिर से देखो यहां से यहाँ पे, यानी कि यहां से यहाँ पे फिर से क्या होता है, माइटोसिस होता है। तीसरा माइटोसिस हुआ और टोटल हमें आठ सेल्स मिल गए। तो कल मैंने बताया था कि आठ में से क्या होता है भाई, तीन तो ऊपर रहते हैं, तीन नीचे रहते हैं, दो बीच में आ जाते हैं, है ना। और ये दो बीच में आने के बाद फ्यूज कर जाते हैं। जो फाइनल स्ट्रक्चर होता है हमें देखो कुछ इस तरीके का मिलता है। फाइनल स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके का मिलता है। ऊपर वाले जो तीन सेल्स होते हैं टुवर्ड्स एंटीपोडल, ठीक है, antipodal sorry towards chalazal end. Chalazal end मैंने बताया था जब हम स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल पढ़ रहे थे, ठीक है। तो चलेजल एंड की तरफ तीन सेल्स आते हैं जिसको हम कहते हैं एंटीपोडल्स। तीन सेल्स हमारे आ जाते हैं अपने माइक्रोपाइलर एंड की तरफ जिसको हम कहते हैं एग अपरेटस। यहाँ पे क्या है, दो सिनर्जिड है और उस सिनर्जिड के पीछे देखो क्या छुपा है, एग छुपा है, ठीक है भाई। यहाँ पे क्या प्रेजेंट है अपना, यहाँ पे फिलीफॉर्म अपरेटस वगैरह है। फिर क्या यहाँ पे अपना पोलर न्यूक्लियर है। पोलर न्यूक्लियर क्यों बोला था, क्योंकि दो सेल्स जो सेंटर में आए थे वो पोल्स से आए थे, इसलिए उसके न्यूक्लियर को क्या बोला, पोलर न्यूक्लियर बोला। और बीच में प्रेजेंट है इसलिए सेंट्रल सेल भी आप इसका नाम रख सकते हैं, ठीक है। पूरे अपने एम्ब्रियोसेक के अंदर सारे के सारे कैसे सेल्स होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, लेकिन सेंट्रल सेल जो होता है डिप्लॉइड होता है। सेंट्रल सेल जो होता है ये डिप्लॉइड होता है, क्यों, क्योंकि दो सेल के फ्यूजन से बना है, ठीक है भाई, दो सेल के फ्यूजन से बना है।
ओके, एक और इंपॉर्टेंट बात, अब देखो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ सेल्स यहाँ पे कितने थे, पहले आठ थे, यहाँ पे क्या हो गया, दो सेल फ्यूज कर गए, इसलिए टोटल नंबर ऑफ सेल्स जो हो गए कितने हो गए, सात हो गए। लेकिन न्यूक्लियस जो है, न्यूक्लियस जो है वो कितने, आठ के आठ ही हैं, न्यूक्लियस जो है आठ के आठ ही हैं, ठीक है। तो कल इसको मैंने डायग्राम के बेसिस पर समझाया था, तीन न्यूक्लियस इसके अंदर, ऊपर वाले के अंदर, तीन न्यूक्लियस नीचे वालों के अंदर, और बीच में दो न्यूक्लियस प्रेजेंट है। तो ये हमने कल अच्छे से पढ़ लिया था। और जब हमारा पूरा एम्ब्रियोसेक बनता है फ्रॉम सिंगल फंक्शनल मेगास्पोर, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, मेगा गैमेटोजेनेसिस। तो इसकी बात हमने कल कर ली थी, ठीक है भाई, इसकी बात हमने कर ली थी। हमने बोला था कि आपको इसके जितने भी सेल्स अंदर प्रेजेंट होते हैं सबके फंक्शंस बताएंगे। तो हम फंक्शंस कब पढ़ेंगे, जब हम बात करेंगे फर्टिलाइजेशन वाले स्टेप्स की, ठीक है। जब पोलन पिस्टल इंटरेक्शन होता है, जब अपना मेल गैमीट, मेल गैमीट जब इसके अंदर एंटर कर जाएगा, तो हम बात करेंगे कि भाई एंटीपोडल्स कैसे होते हैं, फिर एग सेल क्या करते हैं, सेंट्रल सेल क्या करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जब फर्टिलाइजेशन की बात करेंगे तो सारे सेल्स के फंक्शन की बात करेंगे। ओके, चलो अभी हम कहां तक पहुंच गए हैं चैप्टर में, देखो अभी हम कहां तक पहुंचेंगे। हमने मेल गैमीट बना दिया है, क्या मेल गैमीट्स के बारे में पढ़ लिया है, ठीक है। हमने फीमेल गैमीट के बारे में भी पढ़ लिया है, फीमेल गैमीट कह सकते हैं, गैमीटोफाइट के बारे में भी पढ़ लिया है। अब क्या करवाना है हमें, अब मेल गैमीट बन गया, फीमेल गैमीट बन गया, जाहिर सी बात है कि अब मेल गैमीट को फीमेल के पास भेजना है, ठीक है। मेल गैमीट को फीमेल के पास भेजना है, कैसे भेजेंगे उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, तो आज हम उसके बारे में पढ़ने वाले हैं, जैसे कि आपकी क्लास का टॉपिक भी था पॉलिनेशन, ठीक है भाई। चलो इसको आगे आते हैं, इस स्लाइड को हटाते हैं जब तक हम इसको इरेज करते हैं। चलो ओके, नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं, ठीक है भाई। पॉलिनेशन, पॉलिनेशन के बारे में पढ़ेंगे हम, क्या होता है पॉलिनेशन में, क्या पॉलिनेशन का डेफिनेशन है। बहुत इजी है, बहुत सारे बच्चों ने अगर ये चैप्टर पढ़ रखा है तो उनको पता भी होगा। देखो एग्जाम में इस चैप्टर का बहुत वेटेज है, ठीक है। और मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि आपके पास ये अच्छा मौका है कि अपना जब सीबीएसई बोर्ड कोर्स स्टार्ट होगा तो अगर सारे चैप्टर अपने फिनिश हो जाएंगे, जैसे कि अपना ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन हो गया, फिर उसके बाद जेनेटिक्स करेंगे, उसके बाद इस यूनिट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है तो उस वाले यूनिट को फिर से कवर कर लेंगे, है ना। तो आपने जो पढ़ा है उसका एक बार फिर से रिविजन भी हो जाएगा। और बोर्ड स्पेशल का जो कोर्स होगा उसके अंदर आपको पीपीटी की फॉर्म में पढ़ाया जाएगा, तो जो notes होते हैं, डेफिनेशंस वगैरह होती है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाए जाएंगे। एग्जाम में जो क्वेश्चन आए पिछले साल में उनको भी दिखाया जाएगा, ताकि आपको पता लगे कि भाई ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, आप उस क्वेश्चन को कर सकते हैं नहीं कर सकते, आपको भी पता लगेगा और आपका भी कॉन्फिडेंस जो है बिल्ड होगा, ठीक है भाई। चलो पॉलिनेशन पे आते हैं। तो हमने क्या पढ़ लिया, देखो यहाँ पे अपना क्या है, एंथर है, यहाँ पे हमारा क्या है, यहाँ पे हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव यूनिट, यानी कि इसको हम कह सकते हैं पिस्टल, और यहाँ पे अपना क्या है, स्टेमन, ठीक है, हमने इन दोनों के अंदर जैसे गैमीट्स बनते हैं उसके बारे में पढ़ लिया। अब हमें क्या करना है, गैमीट्स को यहाँ से यहाँ तक पहुंचाना है, ताकि क्या होगा, ताकि अपना जो मेल गैमीट है यहाँ पे अंदर पड़े फीमेल गैमीट के साथ फ्यूज करेगा। फ्यूज करेगा तो क्या बनेगा अपना, अल्टीमेटली एग वगैरह बनता है, एम्ब्रियो वगैरह बनता है, फिर सीड बन जाती है। सीड से फिर हमें क्या मिलेगा, न्यू प्लांट मिलेगा। ठीक है भाई, तो आप समझ सकते हैं पॉलिनेशन का स्टेप जो है वो कितना इंपॉर्टेंट है, पॉलिनेशन का स्टेप जो है कितना इंपॉर्टेंट है। तो पॉलिनेशन का सिंपल सा डेफिनेशन लिखते हैं क्या हम, transfer of pollen grains, transfer of pollen grains. अगर आपको पता है तो आप आंसर कर सकते हैं इसका, आप अपने कमेंट में इसका डेफिनेशन का डेफिनेशन जो है ब्रीफ में लिख सकते हैं। ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स कहां से, from anther, anther to stigma, okay, from anther to stigma, इसी को हम क्या कहते हैं, पॉलिनेशन कहते हैं। सिंपल सा डेफिनेशन है। ओके, अब एक और इंपॉर्टेंट बात, एक और इंपॉर्टेंट बात, with help of, with help of various agents, various agents, okay. अब ये एजेंट्स कोई भी हो सकते हैं, जैसे कि विंड हो गया, ओके, वाटर हो गया, या अपने इंसेक्ट्स हो गए, कोई भी हो सकता है। कभी-कभी बर्ड्स भी करती हैं, कभी-कभी बर्ड्स भी करती हैं। ठीक है भाई, तो अब देखो अपने प्लांट्स जो हैं ये खुद तो मूव नहीं कर पाते, तो जाहिर सी बात है कि किसी एजेंट की जरूरत पड़ेगी जो पोलन ग्रेन्स को यहाँ से यहाँ पे लेके चले जाए, है ना। तो हमने क्या बोला, transfer of pollen grains from anther to stigma with help of various agents like wind, water, insects, birds etcetera. ये पॉलिनेशन का सिंपल सा डेफिनेशन है। अब पॉलिनेशन देखो डिफरेंट Types के हो सकते हैं, किस बेसिस पे, कि ये जो एंथर से स्टिग्मा पे, एंथर से स्टिग्मा पे जो पोलन ग्रेन्स जा रहे हैं, क्या ये एंथर और स्टिग्मा सेम फ्लावर पे है? या कंडीशन ये भी हो सकती है ना कि मान लो यहाँ पे एक फ्लावर है, ठीक है, यहाँ पे एक फ्लावर है, हो सकता है पोलन ग्रेन्स यहाँ से इस वाले फ्लावर पे भी चले जाएं, तो इस वाले पॉलिनेशन को हम क्या बोलेंगे? या मान लो कि यहाँ पे अपने दो अलग-अलग प्लांट हो गए हैं, यहाँ पे एक फ्लावर है, ओके, यहाँ पे एक फ्लावर है, पोलन ग्रेन्स अगर यहाँ से यहाँ पे चले गए तो इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं? तो फ्लावर सेम है या अलग-अलग है, उस बेसिस पे अपने पॉलिनेशन डिफरेंट Types के हो सकते हैं। या देखो कभी-कभी सिर्फ विंड अपना एजेंट होता है, कभी-कभी अपना वाटर एजेंट होता है, कभी सिर्फ इंसेक्ट्स एजेंट होते हैं, कभी सिर्फ बर्ड्स होती हैं। तो एजेंट्स के बेसिस पे और पोलन ग्रेन्स किस फ्लावर पे जा रहे हैं उस बेसिस पे अपने पॉलिनेशन के डिफरेंट Types होते हैं, अपने पॉलिनेशन के डिफरेंट Types होते हैं। ठीक है, तो उन Types को आज हम स्टार्ट करेंगे। उनको स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज आपको पता होनी चाहिए जो कि अपने क्या है, Types of flowers and plants. ठीक है, तो उससे पहले हम एक चीज कवर करते हैं जब तक हम नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं भाई। हाँ, यहाँ पे अब हम कवर करेंगे Types ऑफ फ्लावर और प्लांट्स के बारे में। हो सकता है कि आप लोगों को पता भी हो भाई, बहुत सारे बच्चों को पता भी हो। ठीक है, यूजुअली देखो जो मैं फ्लावर और प्लांट्स के बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ, ये ना टीचर्स बीच में पढ़ाते हैं, पॉलिनेशन के बीच में पढ़ाते हैं। मुझे लगता है कि यार ये ना स्टार्टिंग में पढ़ाना चाहिए, क्योंकि इससे ना आप पॉलिनेशन को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। ठीक है भाई, फिर बीच में अपना पॉलिनेशन रोक के हमें उन टॉपिक्स को कवर करना पड़ता है, तो ना पढ़ाई बेकार हो जाती है, फायदा नहीं होता उस चीज़ का। ओके, तो Types ऑफ सबसे पहले स्टार्ट करते हैं भाई। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम टाइप ऑफ फ्लावर्स से, टाइप ऑफ फ्लावर्स से। ओके, फ्लावर्स जो होते हैं अपने दो तरीके के होते हैं, कौन कौन से? एक तो होता है चैस्मोगैमस, ओके, और दूसरा होता है यहाँ पे अपना क्लिस्टो, क्लिस्टोगैमस, क्लिस्टोगैमस। फर्क क्या होता है दोनों में, इस चीज को जरा समझते हैं। देखो नॉर्मल अपना जो फ्लावर है, यहाँ पे नॉर्मल फ्लावर है, ठीक है, यहाँ पे पेटल्स हो गई, यहाँ पे पेटल्स हो गई, यहाँ पे अपना नीचे सेपल्स होती हैं, बीच में प्रेजेंट होता है क्या, एंड्रोशियम, और यहीं पे बीच में प्रेजेंट होता है गाइनोशियम। ये नॉर्मल फ्लावर है, ठीक है। यूजुअली क्या होता है, कभी-कभी कुछ फ्लावर्स उनके सेपल्स और पेटल्स, सेपल्स और पेटल्स जो हैं, सेपल्स और पेटल्स, कुछ फ्लावर के सेपल्स और पेटल्स ये कभी ओपन ही नहीं करते, या कह सकते हैं एक क्लोज बर्ड लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं, क्लोज बर्ड लाइक स्ट्रक्चर। कैसे? देखो मान लो यहाँ पे अपना एक फ्लावर है, ठीक है, ये सेपल्स और पेटल ने फ्यूज करके एक ऐसा स्ट्रक्चर बना दिया, यहाँ पे ऊपर ये सेपल्स हो गई, नीचे पेटल्स हो गई, ठीक है, और अंदर, अंदर यहाँ पे प्रेजेंट है अपना क्या, एंड्रोशियम, और इसके बगल में यहाँ पे प्रेजेंट है गाइनोशियम। ये ऐसे फ्लावर्स को हम क्या कहते हैं, क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स। ऐसे फ्लावर्स को हम क्या कहते हैं, क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स। एक दूसरे फ्लावर्स कौन से होते हैं, देखो मान लो कि यहाँ पे अपना सेम एक फ्लावर है, लेकिन यहाँ पे सेपल्स और पेटल्स जो है भाई ये एक्सपोज्ड है, ये खुली हुई है, ओपन है, ये अपनी ओपन है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या बनाते हैं हम, यहाँ पे अपना आ जाएगा एंड्रोशियम, सॉरी गाइनोशियम, और यहाँ पे आ जाएगा अपना एंड्रोशियम यानी कि एंथर। तो यहाँ पे देखो क्या है कि अपने सेप-, अ, एंड्रोशियम यानी कि स्टेमन्स और पिस्टल जो है एक्सपोज्ड हैं, यहाँ पे एक पेटल, फ्यूज्ड पेटल के अंदर सराउंडेड है, ठीक है। तो जब अपना फ्लावर जो होता है क्लोज्ड होता है, बंद होता है, तो ऐसे फ्लावर्स को हम कहते हैं क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स। जब अपने फ्लावर ओपन होते हैं, उनके सेपल्स और पेटल्स खुले होते हैं, तो ऐसे फ्लावर्स को हम कहते हैं क्या, चैस्मोगैमस फ्लावर्स। अब देखो इस वाले फ्लावर के अंदर पोलन ग्रेन्स जो हैं ना तो यहाँ से बाहर जा सकते हैं, ना तो कोई बाहर से कोई पोलन ग्रेन अंदर आ सकता है। तो इस केस में क्या होता है, सिर्फ एक ही कंडीशन होती है, पोलन ग्रेन जो है अपने यहाँ से सिर्फ इसके स्टिग्मा पे ही आ सकते हैं, इसके स्टिग्मा पे ही आ सकते हैं। इस चीज को हम याद रखेंगे क्योंकि आगे जाके ये काम आएगी, आगे जाके ये काम आएगी, ठीक है। एग्जाम में पूछते हैं, चलो आगे बताऊंगा, आगे बताऊंगा। यहाँ पे देखो क्योंकि सेपल्स और पेटल्स खुली हुई हैं तो कोई बाहर का पोलन ग्रेन आके स्टिग्मा पे लैंड कर सकता है, या इसका पोलन ग्रेन भी जाके बाहर किसी दूसरे फ्लावर पे पहुंच सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आजादी है, यहाँ पे आजादी नहीं है, यहाँ पे फ्रीडम नहीं है, यहाँ पे ये बंद पड़े हैं। यहाँ पे क्या है, फ्रीडम है पोलन ग्रेन्स के लिए या किसी भी चीज के लिए यहाँ पे फ्रीडम है। लेकिन इस केस में यहाँ पे फ्रीडम नहीं है, यहाँ पे फ्रीडम या कह सकते हैं आजादी नहीं है किसको, पोलन ग्रेन्स को, ठीक है भाई। तो ये अपने हमारे हो गए Types ऑफ फ्लावर। इन दो Types ऑफ फ्लावर को आपको याद रखना है।
अब जरा हम बात कर लेते हैं Types ऑफ प्लांट की। हम बात कर लेते हैं Types ऑफ प्लांट की। उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे देखो दो फ्लावर्स के बारे में पढ़ लेते हैं हम, यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल। तो ये तो बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा, है ना। यूनिसेक्सुअल मतलब कि एक ऐसा फ्लावर जिसके ऊपर सिर्फ एक सेक्स प्रेजेंट हो, या तो मेल या तो फीमेल, ठीक है। यानी कि यहाँ पे अगर एंड्रोशियम प्रेजेंट है तो मेल फ्लावर, अगर यहाँ पे अपना, यहाँ पे हमारा अगर पिस्टल प्रेजेंट है, एक मिनट जरा इसको सही से बना दें, चलो यहाँ पे अगर हमारा सिर्फ पिस्टल प्रेजेंट है तो अपना फीमेल फ्लावर, है ना। मैंने बाकी की वॉल्स नहीं बनाई है, सिर्फ अपना स्टेमन और पिस्टल बनाया है। तो यूनिसेक्सुअल में क्या प्रेजेंट होगा, या तो अपना एंड्रोशियम होगा या तो अपना गाइनोशियम होगा। बात करें बाइसेक्सुअल की तो यहाँ पे दोनों चीजें होंगी। ओके, ये हो गया अपना बाइसेक्सुअल फ्लावर, ठीक है भाई। तो ये तो आई गेस सबको पता होगा, लेकिन फिर भी रिवीजन के लिए मैंने बता दिया। अब देखो कुछ कुछ प्लांट्स जो होते हैं, यहाँ पे हम पढ़ेंगे Types ऑफ प्लांट्स। कुछ कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जहां पर मेल, मेल फ्लावर्स, ठीक है, यहाँ पे अपना एक मेल फ्लावर है और यहाँ पे अपना क्या है, फीमेल फ्लावर, ये वाला है यहाँ पे अपना फीमेल फ्लावर, ठीक है। कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जहां पे मेल और फीमेल फ्लावर जो है सेम प्लांट पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ऐसे प्लांट्स को हम क्या कहते हैं, मोनोइशियस, मोनोइशियस प्लांट्स। क्या कहते हैं, मोनोइशियस प्लांट्स। आगे जाके ये टर्म यूज होगा, अगर नहीं दिख रहा तो थोड़ा इसको बड़ा लिख देते हैं, ठीक है, रुक जाओ एक मिनट। चलो इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये क्या है, मोनोइशियस। ओके भाई, एक कंडीशन क्या बनती है कि यार यहाँ पे एक प्लांट है, ठीक है, अब इस प्लांट के ऊपर सिर्फ क्या प्रेजेंट है हमारे, मेल फ्लावर्स। इस प्लांट के ऊपर हमारे क्या प्रेजेंट है, सिर्फ मेल फ्लावर्स, और इस वाले प्लांट के ऊपर प्रेजेंट है अपने सिर्फ फीमेल फ्लावर्स, सिर्फ फीमेल फ्लावर्स। तो ये कौन सी कंडीशन होती है, ये होती है डायोइशियस, डायोइशियस कंडीशन, ठीक है। दो कंडीशन हो गई है। तीसरी कंडीशन को ना यहाँ पे ड्रॉ कर देते हैं। यहाँ पे हम ड्रॉ कर रहे हैं क्या, यहाँ पे अपना ये मेल फ्लावर है, एम फॉर मेल, यहाँ पे अपना ये क्या है, फीमेल फ्लावर है, एफ फॉर फीमेल, और यहाँ पे हम लिख देते हैं क्या, बी, यानी कि बाइसेक्सुअल। इस प्लांट के ऊपर मेल फीमेल बाइसेक्सुअल फ्लावर्स दोनों प्रेजेंट है। ऐसे प्लांट को हम क्या कहते हैं, पॉलीगैमस, पॉलीगैमस। तो ये आपकी NCERT में नहीं दे रखा, ठीक है, लेकिन नीट में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और अभी वाला चैप्टर जो कि है नीट में शिफ्ट हो जाएगा तो उसकी तरह तैयारी करनी पड़ेगी, ठीक है भाई। तो यहाँ पे हमने डिफरेंट टाइप ऑफ फ्लावर्स पढ़ लिए और प्लांट्स पढ़ लिए। अब इन सारे टर्म्स का यूज जो है हम आगे करेंगे, इन सारे टर्म्स का यूज हम आगे करेंगे। इस चीज को फिर से याद कह रहा हूँ, इस चीज को फिर से याद रखना, क्लिस्टोगैमस कौन से होते हैं और चैस्मोगैमस कौन से होते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं भाई, नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। यहाँ पे देखो मैंने एक डायग्राम भी पेस्ट कर रखा है, आपकी NCERT से ही लिया है, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखा रखे हैं दोनों तरीके के प्लांट, सॉरी दोनों तरीके के अपने फ्लावर्स, क्लिस्टोगैमस भी और चैस्मोगैमस भी, ठीक है। तो आप उसको देखो, एक बार इसको डिस्कस कर लेते हैं।
चलो भाई इसको देखो, यहाँ पे देखो ऊपर की तरफ प्रेजेंट है अपना क्या, चैस्मोगैमस फ्लावर ओपन है, नीचे की साइड यहाँ पे बर्ड की तरह स्ट्रक्चर्स बने यानी कि क्लिस्टोगैमस फ्लावर्स। इस प्लांट का नाम क्या है? इस प्लांट का नाम है कॉमेलिना, ठीक है, कॉमेलिना। तो एग्जाम में या कह सकते हैं नीट में पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा प्लांट है जिसके अंदर दोनों chasmogamous as well as cleistogamous flowers present होते हैं, ठीक है। तो आपको सिर्फ इमेज दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे पेश करा था, बाकी डेफिनेशंस की तो बात हमने कर ली है। ओके, चलो आगे आते हैं, आगे आते हैं भाई नेक्स्ट स्लाइड पे। क्विज का टाइम हो चुका है। ओके, तो क्विज का टाइम हो चुका है, एक मिनट इसको रेज कर देते हैं और आप सब क्विज की तैयारी करो। चलो भाई क्विज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे भाई। Chasmogamous as well as cleistogamous flowers किसके अंदर मिलते हैं? अभी पीछे ही बताया था ये तो, है ना, अभी पीछे ही बताया इसको, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा यहाँ पे। हमारा पेन का ढक्कन गिर गया है, चलो जल्दी बताओ इसको। अभी पीछे एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, ये गलत नहीं होना चाहिए भैया। टाइम खत्म होते ही अपने आप आपकी स्क्रीन पर सेकंड क्वेश्चन आ जाएगा। और यूट्यूब वाले बच्चे भी अच्छे से आंसर करते रहो, ठीक है, ताकि हमें पता लगे कि यूट्यूब पे भी बच्चे पढ़ रहे हैं। अगर आपको ऐप पे क्विज अटेंड करनी है तो आप यूट्यूब से ऐप पे भी आ सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। डायोशियस प्लांट कौन सा होता है? तो आपको बता दिया था हमने डायोशियस कौन सा होता है। ऑप्शन वन बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं, बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं जिसके ऊपर आइदर मेल या फीमेल फ्लावर होंगे, both male and female flower, bisexual and neuter flower. तो न्यूटर फ्लावर की तो बात ही नहीं हुई है, हमने बोला डायोशियस, डायोशियस कौन से होंगे, तो वो हमने डायग्राम बनाया था, अब आप उसका मार्क करिए आंसर, ठीक है भाई, जल्दी से मार्क करो, फिर उसके बाद इसको हम डिस्कस करते हैं। टाइम कितना हो गया है? टाइम भी होने वाला है, साढ़े नौ हो गए हैं, ठीक है। चलो टाइम हो गया है, चलो पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं एक बारी, पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं भाई एक बारी। पहला क्वेश्चन देखो यहाँ पे क्या बोला है, chasmogamous as well as cleistogamous flowers जो होते हैं हमारे किस में मिलते हैं? तो आपको स्पेशली एक स्लाइड के अंदर एक ही नाम लिख के दिखाया था, कॉमेलिना, यानी कि ऑप्शन नंबर एक करेक्ट चॉइस है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं, यहाँ पे पूछा है कि डायोशियस प्लांट जो होता है अपना वो कौन सा होता है? तो हमने ड्रॉ करा था एक प्लांट, हमने यहाँ पे एक प्लांट ड्रॉ करा था जिसके ऊपर सिर्फ बनाए थे मेल फ्लावर्स, एक प्लांट ड्रॉ करा था जिसके ऊपर सिर्फ ड्रॉ करे थे क्या, फीमेल फ्लावर्स। तो हमने कहा था कि सॉरी यहाँ पे एम, हमने कहा था कि ऐसे प्लांट्स को हम क्या कहते हैं, डायोइशियस, डायोइशियस। तो जिसको चीजें समझ में आई होंगी, जिसने चीजें ध्यान से सुनी होगी, उसने इसको मार्क कर दिया होगा, ठीक है। अब आते हैं हम आगे जहां पे पढ़ेंगे Types of Pollination के बारे में। तो आज हमारे जो फ्लावर वाला पोर्शन है यानी कि Types of Pollination on the basis of flower, वो वाला तो हम कवर कर लेंगे, एजेंट्स वाला नेक्स्ट क्लास में कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, मंडे को कर लेंगे, ठीक है। आगे आते हैं भाई, चलो Types of Pollination.
अब इसकी बात करें तो पॉलिनेशन जो होता है बेसिकली दो कैटेगरी में डिवाइडेड है मेनली। एक होता है, एक होता है यहाँ पे क्या, self pollination, self pollination, okay, जिसको हम ऑटोगैमी, ऑटोगैमी भी कहते हैं। सेल्फ पॉलिनेशन क्या है अभी आपको बताते हैं, कोई टेंशन की वाली बात नहीं है। दूसरी कंडीशन होती है cross pollination, cross pollination. Cross pollination को हम क्या कह देते हैं, कभी-कभी एलोगैमी भी कह देते हैं, एलोगैमी। तो आपको ये नाम याद होने चाहिए, क्रॉस पॉलिनेशन और सेल्फ पॉलिनेशन, ठीक है। सेल्फ देखो नाम से ही पता लग रहा है कि यहाँ पे, यहाँ पे पोलन ग्रेन्स का ट्रांसफर जो होता है वो कहाँ पे होगा भाई, सेल्फ पे, यानी कि एक ही फ्लावर के अंदर। अगर इसका हम डायग्राम ड्रॉ करें तो देखो यहाँ पे अगर हम फ्लावर बनाते हैं, सिर्फ क्या बनाएंगे, स्टेमन्स और गाइनोशियम, क्योंकि उन्हीं का काम है हमें और किसी का काम नहीं है। तो पोलन ग्रेन्स यहाँ से निकलेंगे और इस वाले स्टिग्मा पे आ जाएंगे, यानी कि सेम फ्लावर के स्टिग्मा पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे क्या क्या कंडीशंस होगी देखो, यहाँ पे अपना फ्लावर कैसा है, सेम है, ठीक है। तो फ्लावर सेम है तो जाहिर सी बात है कि प्लांट भी कैसा होगा, प्लांट नीचे लिख दें, चलो यहाँ पे लिख देते हैं, प्लांट भी कैसा होगा, सेम होगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट उस पे आते हैं क्रॉस पॉलिनेशन पे। अब क्रॉस पॉलिनेशन में देखो नाम से ही पता लग रहा है क्या भाई, क्रॉस, क्रॉस यानी कि कंडीशन क्या हो सकती है भाई, यहाँ पे, यहाँ पे एक फ्लावर है, ठीक है, यहाँ पे दूसरा फ्लावर है, तो एंथर्स जो है यानी कि पोलन ग्रेन्स जो है अपने इस फ्लावर से इस वाले फ्लावर के स्टिग्मा पे चले जाएंगे, ठीक है, इस फ्लावर से इस वाले फ्लावर के स्टिग्मा पे चले जाएंगे। और, और हम क्या कह सकते हैं यार, देखो अब जो ये अपने प्लांट है, सॉरी ये अपने जो फ्लावर है, हो सकता है कि सेम प्लांट पे हो, है ना, हो सकता है क्या डिफरेंट प्लांट पे हो। तो इस बेसिस पे भी, इस बेसिस पे भी अपने क्रॉस पॉलिनेशन को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। जैसे कि मान लो यहाँ पे, यहाँ पे अपना एक प्लांट है, तो यहाँ पे ये अपना फ्लावर हो गया, ये मेल फ्लावर है, यहाँ पे दूसरा फ्लावर है और ये हो गया अपना फीमेल फ्लावर। ऐसे प्लांट्स जिसके ऊपर मेल और फीमेल दोनों प्रेजेंट हो, उसको हम क्या कहते हैं भाई, उसको हम कहते हैं क्या, आपको बताना है, ठीक है। चलो पोलन ग्रेन्स इस मेल फ्लावर से निकले और इस वाले फीमेल फ्लावर पे आ गए, तो इसको हम क्या कहते हैं भाई, इसको हम कहते हैं जिटनोगैमी। जिटनोगैमी ये क्या है, एक टाइप ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन है, एक टाइप ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन है। लेकिन, लेकिन क्या, अच्छा पहले वो लिख देते हैं कि यहाँ पे फ्लावर्स जो हैं, यहाँ पे फ्लावर्स जो हैं वो कैसे रहे, अलग-अलग रहे, यानी कि डिफरेंट रहे, लेकिन प्लांट जो था, प्लांट जो था यहाँ पे कैसा था, सेम था। ओके चलो अब आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट पे जिटनोगैमी के। यहाँ पे क्या है भाई, देखो फ्लावर्स जो है माना कि अलग-अलग है, लेकिन दोनों के गैमीट्स सेम प्लांट बना रहा है। दोनों के जो गैमीट्स होते हैं दोनों के गैमीट्स जो होते हैं वो सेम प्लांट बनाता है। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं ना यार, क्योंकि अब देखो यहाँ पे क्या है कि अगर एक फ्लावर है तो जाहिर सी बात है कि दोनों के गैमीट्स में सेम प्लांट का डीएनए मटेरियल होगा। तो यहाँ पे भी क्या है कि दोनों फ्लावर सेम प्लांट पे प्रेजेंट है तो जेनेटिक मटेरियल जो होगा वो पेरेंट प्लांट से मिलेगा, ठीक है। तो इसको यानी कि अपने जिटनोगैमी को हम क्या कह सकते हैं कि भाई ये जेनेटिकली, जेनेटिकली किसकी तरह सेम है, ये ऑटोगैमी की तरह सेम है। जेनेटिकली ऑटोगैमी की तरह ये होता है। क्यों? क्योंकि ऑटोगैमी में फ्लावर जो अपने सेम प्लांट पे होते हैं और दोनों में जेनेटिक मटेरियल जो होता है सेम प्लांट का होता है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, सेम प्लांट का जेनेटिक मटेरियल दो अलग-अलग फ्लावर में, ठीक है, क्योंकि सेम प्लांट पे प्रेजेंट है। ओके भाई, लास्ट अपना केस बचता है क्या, मान लो कि अब यहाँ पे एक प्लांट है तो उसके ऊपर सिर्फ प्रेजेंट है मेल फ्लावर्स, यहाँ पे एक दूसरा प्लांट है इसके ऊपर प्रेजेंट है सिर्फ फीमेल फ्लावर्स। तो ऐसी कंडीशन को हमने क्या बोला था पीछे, डायोशियस। अगर मैं आपको वहां पे नहीं समझाता तो मेरे को यहाँ पे समझाना पड़ता, इस वजह से फिर यहाँ पे डिले होता, ठीक है, इसलिए मैंने पहले ही आपको ये सारे टर्म्स क्लियर कर दिए थे। चलो अब इस केस में क्या होगा, इस केस में क्या होगा, मेल से पोलन ग्रेन्स निकलेंगे और फीमेल के स्टिग्मा पे चले जाएंगे। अब यहाँ पे देखो हुआ क्या, यहाँ पे अपने फ्लावर, फ्लावर कैसे रहे, डिफरेंट रहे, ओके। यहाँ पे हमारे प्लांट्स, प्लांट्स भी कैसे रहे, डिफरेंट रहे, ठीक है। और यहाँ पे हमारे कह सकते हैं हाँ अच्छा प्लांट भी डिफरेंट और फ्लावर भी डिफरेंट, बस ये बात थी, ठीक है। इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, इस कंडीशन को हम कहते हैं जेनो, जेनोगैमी। इस कंडीशन को हम कहते हैं जेनोगैमी। तो तीन कंडीशंस आपके सामने हैं। सेल्फ पॉलिनेशन में ऑटोगैमी आ गया, क्रॉस पॉलिनेशन अपना फर्दर डिवाइडेड होता है किसके बेसिस पे, कि पोलन ग्रेन्स जो है सेम प्लांट पे जा रहे हैं या डिफरेंट प्लांट पे जा रहे हैं। कौन कौन सा, एलोगे, अच्छा क्रॉस पॉलिनेशन को एलोगैमी कहते हैं, यहाँ पे जिटनोगैमी आ गया, यहाँ पे और जेनोगैमी आ गया, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। अब आपको क्या करना है भाई, थोड़ी मेहनत आप भी करो, हम सारी मेहनत करते रहेंगे फिर आपको याद होगा नहीं कुछ। होमवर्क में आपको इसके एग्जाम्पल्स करने हैं, ठीक है। तो यार देखो, माना कि तुम ट्वेल्थ क्लास में हो, लेकिन जब तक खुद से एफर्ट्स नहीं करोगे कुछ फायदा नहीं है पढ़ने का, ठीक है। हम टेंथ क्लास के बच्चों को भी पढ़ाते हैं, वो बच्चे इतने सिंसियर है कि होमवर्क जब करते हैं तो उसका फोटो खींच के ऐप पे भेज देते हैं। तो इसका एग्जाम्पल ना भी आप अगर मतलब फोटो खींच के नहीं भी भेजनी तो एग्जाम्पल को अगर कमेंट में टाइप कर दोगे तो कोई बड़ा टाइम नहीं लगने वाला। तुम्हारे दिन के बेसिकली जो कीमती वक्त होते हैं, है ना, कीमती वक्त होते हैं, उसमें से सिर्फ एक मिनट लगना है इसको करने में, तो इतना तुम कर सकते हो। खुद एफर्ट डालोगे, थोड़ी चीजें खुद पढ़ोगे, इंटरनेट पे अगर इसके बारे में ढूंढोगे या किताबों के बारे में इसके अंदर पढ़ोगे तो हो सकता है कि एक दो पॉइंट तुम्हें एक्स्ट्रा मिल गए, है ना। तो मुझे भी तुम बता सकते हो कि हाँ सर ये भी होता है इसके अंदर। तो दोनों तरफ से अगर इंटरेक्शन रहेगा तो बढ़िया रहेगा आपके लिए भी, हमारे लिए भी। और वैसे भी देखो नेक्स्ट उसमें नेक्स्ट मंडे से अपना जो बोर्ड स्पेशल होने वाला है उसके अंदर मेरे को सबका हंड्रेड परसेंट इंटरेक्शन चाहिए, चाहे जितने भी बच्चे देख रहे हो सब अच्छे से देखते रहना चाहिए इस कोर्स को, ताकि उनको फायदा हो, ठीक है। थोड़ा सा ट्रस्ट करोगे तुम्हें लगेगा कि नहीं भाई हाँ एग्जाम पॉइंट्स ऑफ व्यू से, यानी कि सीबीएसई पॉइंट ऑफ व्यू से या नीट पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर नीट का पढ़ रहे हैं तो एकदम रिलेवेंट होगा नीट के हिसाब से, सीबीएसई का होगा तो सीबीएसई के हिसाब से होगा, ठीक है भाई, ठीक है। चलो आगे आते हैं।
आगे आते हैं अपनी क्विज पे, ठीक है। इसके बाद आई गेस क्विज है अपनी तीसरी क्विज, उसको कर लेते हैं। चलो हाँ जी, क्विज का टाइम आ गया है। तो सेकंड सॉरी थर्ड क्विज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से इसको बताओ। जिटनोगैमी में क्या होता है, सॉरी जिटनोगैमी के लिए क्या होता है? Genetically autogamous, genetically allogamous, ecologically autogamous या फंक्शनली ऑटोगैमस। तो जिटनोगैमस को हमने बताया था क्या कहते हैं, ठीक है। और इसका आंसर आपकी स्क्रीन पे भी लिखा हुआ है, पहले मार्क कर दो उसको, टाइम खत्म हो जाओ फिर हटूंगा मैं, या मैं इसको इरेज कर देता हूँ, रुको, इसको मैंने इरेज कर दिया, लो, ठीक है भाई, इरेज कर दिया, लेकिन तुम्हें आंसर पता होना चाहिए इसका, है ना। अच्छे से समझाया था हमने, और जो समझाया उसी के बेसिस पे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। और ऑटोगैमी में क्या होता है, तो हम ऑटोगैमी के आगे खड़े हो गए अब। Transfer of pollen grains from anther to stigma of same flower, ठीक है, transfer of pollen grains from one flower to another flower of different plant, occurrence of male and female sex organ in same plant, तो ये हमने आपको बताया था क्या होता है same flower, sorry, germination of pollen, ठीक है भाई। तो ऑटोगैमी में क्या होता है ये आपको बताना है, तो जब टाइम खत्म हो जाएगा हम भी आगे से हट जाएंगे, ठीक है। चलो इसको मार्क करो, अच्छे से पढ़ाई करोगे देखो तुम्हारे लिए अच्छा है, ठीक है। आगे जाके बहुत सारी बहुत ही ज्यादा कंपटीशन है, अभी तुम ट्वेल्थ में हो तो तुम मजे से जिंदगी जी रहे हो। लोग कहते हैं कि हाँ भाई बारहवीं के कर लो जिंदगी सेट है, नहीं सेट है भाई, ठीक है, सच्चाई ये है बारहवीं करने के बाद जिंदगी सेट नहीं है, ठीक है। तो अच्छे से अभी पढ़ाई करोगे तो ही फायदा है, वरना फिर तुम, अ, समझ रहे हो ना, किसी कोने में किसी जगह पे पड़े रहोगे, कुछ फायदा नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं होगा, ठीक है। ये असली जिंदगी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो डरा नहीं रहा, तुम्हें असली लाइफ से थोड़ा रूबरू करवा रहे हैं, और हमारे साथ बने रहेंगे तो पूरा अच्छी अच्छे जो अपनी रियल लाइफ होते हैं उसके बारे में अच्छे से बता देंगे, ठीक है, क्या होता है क्या नहीं होता। आपको लग रहा होगा कि भाई हमें सब आता है, सब आता है, लेकिन मेरे को लगता है कि दुनिया में अगर आप बाहर निकलेंगे तो आपको कंपटीशन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको फ्री की चीजें मिल रही हैं तो उसका फायदा उठाना चाहिए, ठीक है भाई। चलो पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं एक बारी। यहाँ पे पूछा है कि जिटनोगैमी को हम क्या कहते हैं, तो जेनेटिकली ऑटोगैमस कहते हैं। नीट का पेपर उठा के देख लेना, अगर ये क्वेश्चन ना मिले तो पढ़ना छोड़ देना, ठीक है भाई। तो तुमने नीट का पेपर सॉल्व कर लिया एक क्वेश्चन, नीट में एक क्वेश्चन चार मार्क्स का आता है। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे हमसे पूछा है कि ऑटोगैमी में क्या होता है, तो transfer of pollen grains from anther to stigma of same flower. इसके लिए भी कह रहा हूँ नीट का पेपर उठा के देख लेना प्रीवियस ईयर, तुम्हें ये क्वेश्चन ना मिले तो पढ़ना छोड़ देना भाई, ठीक है। और तुमने दो नीट के क्वेश्चन आज कर लिए हैं, जो ऊपर वाले क्वेश्चन मैंने कराए थे टिपिकल एम्ब्रियोसेक, वो सीबीएसई में भी आता है, नीट में भी आता है, ठीक है भाई। डायोशियस प्लांट्स कौन से होते हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि इसके डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, लेकिन एग्जाम में पूछता है कि इनमें से कौन सा अपना डायोशियस प्लांट्स है। तो आपने सेल्फ पॉलिनेशन क्रॉस पॉलिनेशन के एग्जाम्पल तो ढूंढना ही है, साथ ही साथ मोनोइशियस, मोनोइशियस और डायोइशियस, इसके एग्जाम्पल भी मुझे बताना ढूंढ करके, ठीक है। तो हार्डली इसमें तुम्हारा सिर्फ दस मिनट लगना है, दस मिनट भी मैंने ज्यादा बोल दिया है। मोनोइशियस डायोइशियस के एग्जाम्पल ढूंढ लेना, और ये टर्म ना, ये टर्म अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास पिछले साल की किताब होगी, नहीं भी होगी तो गूगल पे सर्च कर लेना कि हाँ भाई नीट के पिछले साल के पेपर्स, ठीक है, गूगल को ये मत बोलना, नीट प्रीवियस ईयर पेपर लिख देना, तुम्हें डायोसियस और मोनोशियस पे क्वेश्चन जरूर मिलेगा। तो जो पढ़ा रहे हैं, ठीक है, हमें भी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, हम भी तीन चार साल नीट के बच्चों को पढ़ा के आए हैं, आपके पास पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ताकि आप लोगों का भी भला हो जाए। सिर्फ जिनके पास पैसा है, जिनके पास अच्छी सोर्स ऑफ इनकम है, उनका भला ना हो, हर किसी पे पढ़ाई का हक होता है, ठीक है, तो अच्छे से पढ़ना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं मंडे को। मंडे को ये क्लास पांच बजे शिफ्ट हो जाएगी और इसमें नीट का सारा मटेरियल आएगा आपसे, ठीक है। ये टाइप ऑफ पॉलिनेशन एजेंट के हिसाब से ये देखो बाद में कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। टाइम टेबल पे आ जाते हैं, टाइम टेबल लगा है अपना, हाँ टाइम टेबल लगा है, ये ट्वेल्थ का अपना टाइम टेबल देख लो। ये मॉर्निंग बैच आपका जो चलता है चलता रहेगा। इवनिंग में बच्चे जो हैं उनको, मतलब आजकल मॉर्निंग मेरे ख्याल से स्कूल स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसलिए इवनिंग बैच स्टार्ट हो रहा है। इवनिंग में सात बजे से क्लासेस स्टार्ट होंगी। फ्रेश एकदम एकदम बैच होगा। बोर्ड्स आने से पहले पहले मेरे को कोर्स खत्म करवाना है, या नहीं भी खत्म हुआ तो कम से कम कोशिश करूंगा कि अस्सी परसेंट कोर्स खत्म हो जाए, ठीक है। जितना पढ़ाऊंगा, अगर मैंने सत्तर नंबर का पढ़ाया ना तो उसमें से दो नंबर कटेंगे ज्यादा से ज्यादा। जितना मैं पढ़ाऊंगा सब एग्जाम में आएगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ तुम्हें, ठीक है। तो बोर्ड्स के जितने साल पिछले साल के पेपर है, दस पंद्रह साल के पेपर, सबके बेसिस पे क्वेश्चन करेंगे। जितनी बुक्स होती हैं अपनी हेल्पिंग बुक्स, उनको कवर करेंगे। तो अगर किसी का थोड़ा मन हो कि नहीं भाई हमें अच्छा स्कोर करना है बोर्ड्स में, तो आ जाना, ठीक है। तब तक के लिए सबको बाय बाय और good night, thank you so much.